दोस्तों, अभी मैं अपने आँगन में हूँ और शाम का वक्त है। मैंने सोचा कुछ वीडियो बना लेता हूँ। तो दोस्तों, आप ये पीछे साइड में देख सकते हैं कि धूप ढलने वाली है। तो पहाड़ों में क्या होता है कि जैसे ही धूप ढल जाती है तो अंधेरा होना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों, ये पीछे साइड का व्यू आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ कि धूप धीरे धीरे ढल रही है और इसके तुरंत बाद अंधेरा शुरू हो जाएगा। दोस्तों, ये पार साइड में आधा अब धीरे धीरे अंधेरा हो रहा है और ऊपर साइड में क्या है, थोड़ा सा उजाला जैसा दिख रहा है। ये धूप है और जैसे ही धूप इस पहाड़ी के ऊपर चला जाएगा तो अंधेरा शुरू हो जाएगा। तो आजकल पहाड़ों में जल्दी धूप ढल जाती है और उसके बाद अंधेरा हो जाता है। आजकल दिन छोटे हो जाते हैं जाड़ों के दिनों में और रातें लंबी हो जाती है। ये मेरी सासू माँ है। सासू माँ ने दिन भर बहुत काम कर लिया आज और जितने भी ये बेल थे लौकी के, करेले के, सब इनको काट दिया और काफ़ी खुला खुला हो गया है और पेड़ पेड़ से भी इन बेलों को निकाल दिया है और बेल भी अब सूख गए हैं लगभग और कुछ इनमें लौकी लगी हुई थी जो ऊपर साइड ही है। इनको अब निकालेंगे हम किसी लकड़ी से कल परसों में, जब भी हमें सब्ज़ी की ज़रूरत होगी। ये है चूहे ने खेत खोद खोद करके पूरे खेत को तोड़ दिया है। यह है चूहे ने पूरा खेत को तोड़ दिया है दोस्तों, आप देख सकते हैं पूरा खेत को। पहाड़ों में सबसे बड़ी समस्या है चूहे। ये बहुत सारे लौकी भी निकले हुए हैं बेल तोड़ने के पश्चात। ये हमारे पास में फूल भी खिले हुए हैं। दोस्तों, एक ख़ास चीज़ दिखा देता हूँ। ये पूरा एलोवेरा का प्लांट है, मेरे घर में लगा हुआ है। तो आप देख सकते हैं ये हमारे घर में एलोवेरा के प्लांट हैं। इसका जूस भी निकलता है और इसका जो पल्प होता है इसको खा भी सकते हैं और इस, इसको फेस पे और बालों पे भी लगा सकते हैं। तो ये एलोवेरा का प्लांट है। ये डलिया भी है गोबर ढोलने के लिए। ये हमारे आँगन में रबड़ का पेड़ है।
दोस्तों, ये हमारे आँगन का व्यू है। ये व्यू देख सकते हैं आप हमारे आँगन का। आज हम लोगों ने काफ़ी सफाई की अपने आँगन में जो खेत था और उससे काफ़ी सारे बेल थे उनको भी हमने निकाल दिया क्योंकि सूख गए थे और काफ़ी घास भी हुआ इससे। और जो लौकी की बेल थी उससे ये लौकी भी निकले बहुत सारे। यह है चूहे का बिल। ये ठाकर है हमारे आँगन में। ये जो ये ठाकर है, ये जब भी बेल छोटे छोटे होते हैं तो इसको खड़ा करके बेल इसके ऊपर चढ़ जाता है, जिससे कि बेल जो हो जाती है बहुत अच्छी हो जाती है और इनमें बेल लगना शुरू हो जाता है। और पास में ये एक तिमुल का पेड़ भी है, अंजीर का पेड़ है। इसको ये वैसे अंजीर का पेड़ होता है, इसे तिमुल निकलते हैं। यहाँ पे ये गन्ने के पेड़ हैं और पास में एक छोटा सा घास का पेड़ भी है। इस ये बड़ा होगा तो इससे घास निकलेगी। और ये संतरे का पेड़ है दोस्तों हमारे घर में। तो ये बहुत सारे चीज़ें लगी हुई है हमारे घर में। ये हल्दी भी लगी हुई है आँगन में। अब ये कुछ दिन बाद हम इसको खोद देंगे। दोस्तों यहाँ पे ये बहुत बड़ा खेत है और एक ख़ास चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक पत्थर है। ये पत्थर जो है, ये पत्थर का मतलब है, ये खेत के बीचों बीच में लगा हुआ आप देख सकते हैं। इसका मतलब है कि खेत के दो हिस्से हुए हैं, ये इसको वार्ड कहते हैं और ये इंडिकेटर है खेत के दो बराबर हिस्से होने के। तो आप देख सकते हैं इसको एक प्रकार से ये खेत की सीमा भी है। तो पूरा ये खे, खेत के बीचों बीच में लगा हुआ है। ये है इंडिकेटर है और ये इसको वार्ड कहते हैं दोस्तों। पहाड़ में इसका काफ़ी प्रचलन है। जब भी खेत को बराबर हिस्सों में बांटते हैं तो इस इसको बीच में लगा देते हैं इस पत्थर को। एक नींबू का पेड़ भी है, इस पे नींबू लगे हुए हैं। ये छोटा सा पेड़ है, अभी नया पेड़ है, इसमें कागची नींबू लगे हुए हैं दोस्तों।
दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफ़ी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।